है वासनात्रय, वासनाओं का साम्राज्य और त्याग, वासनाओं का साम्राज्य और वासनाओं का त्याग, यह दोनों ही विषय आज का विषय है। ठीक है, तो वासना त्रय क्या है यह भी हम समझेंगे, वासनाओं का साम्राज्य क्या है और उसका त्याग कैसे होगा यह भी समझेंगे, और स्वयं वासना क्या है। चलिए, तो वासना शब्द से आप क्या समझते हैं? वासना शब्द से आप क्या समझते हैं? जैसे ही वासना शब्द का नाम लिया जाता है तो लोगों के दिमाग में बहुत तरह की बातें चलती हैं। अब वासना त्रय और वासनाओं का त्याग, यह विषय विवेक चूड़ामणि से लिया जा रहा है और यहाँ पर वासनाओं को समझाने का प्रयास किया जा रहा है। सर्वप्रथम वासनाओं की शक्ति, क्या वासनाओं वासनाओं में शक्ति होती है? क्या वासनाएं शक्तिशाली होती हैं? तो सर्वप्रथम हमें वासनाओं में शक्ति को समझना है कि वासनाओं में कैसी शक्ति होती है। दूसरा, वासनाओं के अंदर जो शक्ति है वो कैसे काम करती है। तो चलिए इन सभी विषयों पर हम चर्चा करेंगे और आदि गुरु शंकराचार्य इस विषय को, वासनाओं की शक्ति को, उनकी ताकत को बताते हुए कुछ बातें लिखते हैं। ये वासनाएं कितनी प्रबल होती हैं, कैसी होती हैं, किस प्रकार से होती हैं और इन पर विजय कैसे होगा, फिर वो तीन गुणों पर विजय कैसे होगा, तीन गुणों पर नियंत्रण कैसे आएगा, इसके ऊपर भी चर्चा करते हैं। प्रारब्ध के ऊपर भी चर्चा करते हैं। तो यह सारा विषय जुड़ते जाता है एक दूसरे से। तो आज का विषय मुख्य रूप से वासना, वासना का अर्थ क्या है? क्या भोग वासना है? भोग वासना नहीं है। क्या भोग वासना है? भोग कहने का मतलब अनेक प्रकार के जो हम भोग करते हैं, क्योंकि भोग के दो रूप हो सकते हैं। भोग सुखमय हो सकता है, भोग दुखमय भी हो सकता है। सुखों का भोग करना और दुखों का भोग करना, यह दोनों ही चीजें हैं। सुखों का भोग करना और दुखों का भोग करना, दोनों ही अवस्था में भोग तो हो ही रहे हैं। तो कुछ लोग भोगों को ही वासना समझ लेते हैं। जी नहीं, भोगों भोग वासना नहीं है। भोगों में जो लिप्सा है, भोगों में जो आसक्ति है, भोगों में जो राग है, और अनेक प्रकार के राग जो मनुष्य के जीवन में होते हैं, वह सामूहिक रूप से वासना कहलाते हैं। तो वह जो आसक्ति है वह प्रबल वेग है जो राग का, वह वासना है। उस प्रबल वेग को वासना कहा गया है। तो कई जन्मों की वृत्तियों से यह बनता है। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से यही कहा कि कई जन्मों की वृत्तियों से जो वृत्तियां बनी हैं उन वृत्तियों का खंडन योग वृत्ति से होगी। किससे होगी? योग वृत्ति से होगी। तो उन वृत्तियों का जो खंडन है वह योग वृत्ति से संभव है। तो जब योग वृत्ति बनेगी तो उन वृत्तियों का भी खंडन हो जाएगा। वह वृत्तियां जो संसार के प्रति वासना उत्पन्न करती हैं, संसार के प्रति वासना उत्पन्न करती हैं। तो जो राग है, जो आसक्ति का जो प्रभाव है और जो प्रबल प्रभाव है, वही वासना है। आसक्ति का प्रबल प्रभाव, प्रबल वेग ही वासना है। अब यह कितना प्रबल हो सकता है? तो आदि गुरु शंकराचार्य इस विषय में कहते हैं, ज्ञाते वस्तुन्य अपि बलवती, ज्ञाते वस्तुन्य अपि बलवती वासना नादिरेशा कर्ता भोक्ताप्यहमिति दृढ़ा रास्य संसार हेतु प्रत्यज्ञ दृष्ट्य आत्मनि निवसता सापनेया प्रयत्नान मुक्तिम प्राहुस्तदीह मुनयो वासना तानवम यत। आत्मवस्तु का ज्ञान होने पर भी, आत्मवस्तु क्या है और अनात्म क्या है, आत्मवस्तु और अनात्म वस्तु का ज्ञान होने पर भी व्यक्ति जान गया कि वास्तव में मेरा लक्ष्य तो क्या है, परमात्मा है, मेरा लक्ष्य तो ब्रह्म है, मेरा लक्ष्य तो मुक्ति है, वो ये जान चुका है। आत्मवस्तु का बोध उसे हो चुका है, आत्मवस्तु का ज्ञान उसे हो चुका है, अनात्म को भी वो जान चुका है कि यह इंद्रिय विषय जितने भी हैं वो सब के सब अनात्म हैं, आत्म नहीं है। यह संसार भी अनात्म है, यह शरीर भी अनात्म है, यह मन भी अनात्म है, यह मन बुद्धि चित्त अहंकार भी अनात्म वस्तु है। तो यह सभी अनात्म वस्तुएं हैं और इंद्रियों से दृष्टिगोचर होने वाला, इंद्रियों से अनुभव होने वाला यह संपूर्ण जगत भी अनात्म ही है। तो आत्म और अनात्म वस्तु का जो ज्ञान है वह हो चुका है, लेकिन फिर भी अनात्म और आत्म वस्तु का ज्ञान होने के बाद भी एक समस्या है। क्या समस्या है जी? आत्म और अनात्म वस्तु का ज्ञान होने पर भी कुछ समस्याएं बनी हुई हैं, और वो समस्या ये है कि इनका ज्ञान होने पर भी समस्या क्या है कि वासना हावी रहती है।
मैं करता और भोगता हूं, आत्मवस्तु का ज्ञान हो जाने पर भी जो मैं करता और भोगता हूं इस रूप से दृढ़ होकर, वासना क्या चीज है सुन लीजिए, मैं करता हूं और मैं ही भोगता हूं, इस रूप से दृढ़ होकर जन्म मरण रूप संसार का कारण होती है। उस प्रबल अनादि वासना को प्रत्येक आंतरिक दृष्टि से, प्रत्यक्ष दृष्टि से आत्मस्वरूप में स्थित होकर प्रयत्न पूर्वक दूर करना चाहिए, क्योंकि इस संसार में वासना की क्षीणता को ही मुनियों ने मुक्ति माना है। वासना की क्षीणता को ही मुनियों ने मुक्ति माना है। कहने का तात्पर्य कि आत्म और अनात्म वस्तु का ज्ञान हो जाने के बाद भी, आत्म और अनात्म वस्तु का ज्ञान हो जाने के बाद भी उस ज्ञानी के अंदर जो मैं करता हूं और मैं भोगता हूं और आप देह के प्रति जो आत्मभाव है वो कहीं ना कहीं बना रहता है। पहले तो उसने समझ लिया, तर्कों से समझ लिया उसने कि यह शरीर नश्वर है, ठीक है, उसने तर्कों से यह बात समझ ली कि यह शरीर नश्वर है और आत्मा ही सत्य है, इंद्रियां भी असत्य हैं, मिथ्या हैं, मन बुद्धि चित्त अहंकार भी मिथ्या है, यह जगत भी मिथ्या है, वह आत्मा ही सत्य है। इस बात को वो भली भांति समझ चुका है, परंतु फिर भी अभी भी जो मैं करता हूं और मैं भोगता हूं यह उसके ऊपर हावी रहता है और यही वासना है। मैं करता हूं, मैं भोगता हूं, यही वासना है और उसकी भोगों में लिप्सा बनी रहती है सारा सत्य जानने के बाद भी। यद्यपि सत्य जान लेने से भोगों में लिप्सा थोड़ी कम तो जरूर हो जाती है और भोगों को भोगने के प्रति जो दृष्टिकोण है उसमें भी परिवर्तन आ जाता है। अब भोगों का वेग भी कम हो जाता है, कम जरूर हो जाता है, क्योंकि व्यक्ति सब जान लेता है आत्म वस्तु क्या है और अनात्म वस्तु क्या है, तो वो भोगों को भोगता हुआ भी, भोगों को भोगता हुआ भी उसके अंदर एक भोगों के प्रति एक वैराग्य भी रहता है। अगर मान लीजिए भोगों को वो भोग भी रहा है तो भी उसके मन में ये भावना रहती है कि भाई ये जो भोग हैं यह तो नश्वर ही हैं और यह कष्टदायी है, अगर इनमें ज्यादा आसक्ति हो गई तो दुख का ही कारण बनेगा। यह विचारधारा उनके मन में बनी रहती है। लेकिन फिर भी एक वेग, एक प्रबल वेग वासनाओं का उनके साथ भी काम करता रहता है, जो उन्हें जबरन बलपूर्वक आत्म और अनात्म वस्तु को जान लेने के बाद भी उन्हें भोगों में, वासनाओं में, उन्हें वासनाओं में लिप्त करता रहता है।
उन्हें उनमें फंसाता रहता है। इसीलिए आदि गुरु शंकराचार्य कहते हैं कि अब जो है अनात्म और आत्म वस्तु का विवेक जिसको प्राप्त हो गया है, उस साधक को, उस योगी को अब धीरे धीरे प्रयास करना चाहिए इन सभी वासनाओं से मुक्त होने का। और यह प्रयास कैसे होगा? यह प्रयास होगा आत्मा में स्थित होकर। क्या जबरदस्ती प्रयास होगा? जी नहीं। क्या जबरदस्ती प्रयास होगा? जबरदस्ती वासनाएं रुक जाएंगी? जी नहीं। आत्मा में स्थिति बनाकर, निरंतर आत्मा में धारणा कर कर ध्यान योग से इसका प्रयास होगा। शनैः शनैः योगी साधक इसका प्रयास करता है, झटके में नहीं छोड़ देता। ठीक है, झटके में वो लोग छोड़ने का दावा करते हैं जो झटके में छूट भी नहीं सकता है। वो लोग दावा करते हैं जो कहीं ना कहीं कुछ प्रदर्शन करना चाहते हैं, कहीं ना कहीं कुछ दिखाना चाहते हैं। तो इसीलिए वो फिर क्षणिक साधुता वहां पर बनती है। इसलिए आदि गुरु शंकराचार्य कह रहे हैं, जिसको अनात्म और आत्म का विवेक जागृत हो गया है, उस साधक को चाहिए कि अपनी स्थिति को आत्मा में बनाए रखने का प्रयास करे और वासनाओं में अपनी स्थिति को ना जाने दे, अपने मैं को, अपने आत्मभाव को वासनाओं में और देह में, देहात्म बुद्धि में लिप्त ना होने दे और वह आत्मा में स्थित होने के लिए प्रयासरत रहे, ध्यान योग करे, साधना करे, आत्मा में एकाग्र अवस्था में रहने के लिए वह प्रयासरत रहे। इसके प्रयास में वो निरंतर लगा रहे, क्योंकि जब तक वासनाओं से मुक्ति नहीं तब तक मुक्ति नहीं है। तो वासनाओं का वेग बड़ा प्रबल है, इतना आसान नहीं है कि आत्मा और अनात्म वस्तु का विवेक जागृत होने पर भी यह वासनाओं का वेग लगा रहता है, इनका फोर्स काम करता रहता है। यद्यपि साधक दृष्टा भाव से देखता है इन वासनाओं को, देखता है, फिर भी बहुत हद तक वो उन्हीं के प्रवाह में बह रहा होता है। शनैः शनैः धीरे धीरे अभ्यास करते हुए, चिंतन करते हुए, निधिध्यासन करते हुए धीरे धीरे जो है इस समस्या का हल होगा, आत्मा में स्थिति पूर्णतः बन जाएगी और फिर इन वासनाओं से हमेशा के लिए मुक्ति मिल जाएगी। तो वासनाओं का वेग इस प्रकार से काम करता है। इसीलिए इस शरीर को धारण करने वाला प्रत्येक जीव वासनाओं के वेग में काम करता रहता है, वासनाओं के वेग में ही वो कर्मशील रहता है। ठीक है, तो चलिए इसी बात को समझाया गया कि आत्मानात्म वस्तु का विवेक रखने वाले मुनिजनों ने, जो मननशील हैं, जिनका विवेक जागृत है, आत्मानात्म, उन मुनिजनों के ऊपर भी वासनाओं का वेग काम करते रहता है। इसीलिए उन्हें धीरे धीरे प्रयास करना चाहिए, प्रयत्न पूर्वक दूर करना चाहिए, आत्मस्वरूप में स्थिति बनाकर इसको, वासनाओं को प्रयत्न पूर्वक दूर करना चाहिए, ये कहा गया। अहम ममेति यो भावो देहाक्षा दावनात्मनि अध्यासो अयम निरस्तव्यो विदुषा स्वात्मनिष्ठया।
देह इंद्रिय आदि अनात्म वस्तुओं में जीव का जो अहम भाव है, हम्म? देह इंद्रियां आदि में अनात्म वस्तुओं में, अनात्म वस्तुएं बहुत सारी चीजें अनात्म वस्तुओं के अंदर आ जाती हैं। अनात्म वस्तुओं में जीव का, यह जो जीव है उसका जो अहम भाव, अहम अथवा मम भाव है, यही अध्यास है। अध्यास का मतलब मैंने पहले भी बताया है, पोजेशन। कोई चीज आपके ऊपर हावी होगी, आपका अपना अस्तित्व नहीं रह गया, आपका अपना स्वरूप नहीं रह गया, कोई चीज आपके ऊपर हावी हो गई। तो जीव के अंदर जो अनात्म वस्तुओं में, देह और इंद्रिय आदि अनात्म वस्तुओं में जो आत्मभाव बना हुआ है कि यह मैं हूं, यह शरीर मैं हूं, यह मन भी मैं हूं, यह मैं हूं और यह मेरा है, यह संसार मेरा, यह परिवार मेरा, यह समाज मेरा, यह जो मैं और मेरा का जो भाव बना हुआ है, यह अनात्म वस्तुओं में मम भाव है, अनात्म वस्तुओं में आत्मभाव है। तो यह जो ममता बनी है, यह जो मम भाव बना हुआ है, यही अध्यास है, यही पोजेशन है, यही एक वृत्ति आपके ऊपर हावी होकर बैठी हुई है, कुछ इस तरह से कह लीजिए, यही अध्यास है। विद्वान को आत्मनिष्ठा द्वारा इसे दूर करना चाहिए। यह जो अध्यास है, वह जान गया है कि आत्म क्या है, अनात्म क्या है, परंतु फिर भी अनात्म वस्तुओं में उसका मम बना हुआ है, मतलब मम भाव बना हुआ है, मतलब आत्म भाव बना हुआ है अनात्म वस्तुओं में भी। अब निरंतर आत्मनिष्ठा के प्रयास से स्वरूप में स्थिति स्थित होने, आत्म स्वरूप में स्थित होने का प्रयत्न करना चाहिए ताकि इन वासनाओं से मुक्ति मिले। अब तो तुम जान गए कि आत्म क्या है, अनात्म क्या है, अब आत्म वस्तु में स्थित होने का प्रयास करो, तभी वासनाओं से मुक्ति मिलेगी। नहीं तो वासनाओं का जो प्रबल वेग है वो आत्म और अनात्म वस्तु का विवेक रखने वाले बड़े बड़े मुनियों पर भी वह वेग बड़ी तेजी से चल जाता है, उनको भी वो प्रभावित करता रहता है। ठीक है, तो इसीलिए आत्मस्वरूप में स्थित होने का प्रयत्न करते रहना चाहिए। आगे कह रहे हैं, ज्ञात्वा स्वम प्रतिज्ञात्मना ज्ञात्मानं बुद्धि तद वृत्ति साक्षिणम सो अहमित्येव सद्वृत्त्या नात्म नात्मन्यात्म मतिम जहि। प्रत्यगात्म रूप, अपने आप को बुद्धि और उसके वृत्तियों का साक्षी जानकर मैं वही हूं। बुद्धि का भी स्वयं को साक्षी मानो, वृत्तियों का भी साक्षी मानो, स्वयं वृत्ति मत हो जाओ। साक्षी मानकर मैं वही हूं, तत्वमसि सो अहम इति एव, सो अहम इति एव, मैं वही हूं।
तत्वमसि सो अहम इति एव, यहां पर सो अहम इति एव भी लिखा हुआ है कि मैं वही हूं। ऐसी समीचीन वृत्ति से अनात्म वस्तु में फैली हुई आत्मबुद्धि का त्याग करो। अनात्म वस्तु में जो फैली हुई आत्मबुद्धि है, अनात्म वस्तु में जो मम भाव बना हुआ है, उस मम भाव का त्याग कर दो। ऐसा उपदेश यहां पर दिया जा रहा है, ठीक है। उस मम भाव का त्याग कर दो। आगे क्या कहते हैं? आगे कहते हैं और अहम मैं वही हूं ऐसा जानते हुए साक्षी भाव से, बुद्धि को भी साक्षी भाव से देखो, वासनाओं को भी साक्षी भाव से, राग अनुराग, इंद्रिय बुद्धि शरीर, इन सबको साक्षी भाव से ही देखो और आत्मस्वरूप में स्थित होने का प्रयास करते रहो, ठीक है। लोकानुवर्तनम त्यक्त्वा त्यक्त्वा देहानुवर्तनम शास्त्रानुवर्तनम त्यक्त्वा स्वाध्याय सापनयम कुरु। अब यहां पर वासना त्रय की चर्चा की जा रही है, लोकानुवर्तनम। अब यहां पर देखिए वासना त्रय से वासना और स्पष्ट होगी, क्योंकि वासना शब्द का प्रयोग करते ही लोगों का मन ज्यादातर जाता है शारीरिक भोगों के प्रति। दैहिक भोग वासना जो है, दैहिक वासनाओं में काम वासना हो गई। अब दैहिक वासनाएं अनेक प्रकार से, एक आदमी को आराम करते रहने का मन करता है, जाड़े के दिन में क्या है, रजाई ओढ़ ली और उठ निकलने का मन नहीं करता है, यह भी एक प्रकार की वासना है, ऐसा समझना चाहिए। फिर दैहिक वासना की बात हो रही है। अब यहां पर तीन प्रकार की वासना की बात हो रही है जिसको वासना त्रय कहा गया है। वासना त्रय, तो ये तीन प्रकार की वासना त्रय कौन कौन सी है? लोकानुवर्तनम, नंबर वन है लोक वासना। लोकानुवर्तनम, लोक वासना, लोकानुवर्तनम त्यक्त्वा त्यक्त्वा देहानुवर्तनम, अर्थात देह वासना, लोक वासना, देह वासना। शास्त्रानुवर्तनम त्यक्त्वा स्वाध्याय सापनयम कुरु, स्वाध्याय सापनयम कुरु, कि एक है लोक वासना, एक है देह वासना और एक है शास्त्र वासना। अब यह क्या है? ये तीन प्रकार की वासनाएं यहां पर बताई जा रही हैं। इन्हीं को वासनात्रय भी कहते हैं। इन तीनों को छोड़कर आत्मा में हुए, आत्मा में हुए संसार के अध्यास का त्याग करो। इन तीनों को त्याग करो, लोक वासना का त्याग करो, शास्त्र वासना का त्याग करो और देह वासना का। अब इनको समझना है कि लोक वासना, शास्त्र वासना, देह वासना क्या है। तो अपने समय के हिसाब से आदि गुरु शंकराचार्य ने यह कहा था। मुख्य रूप से लोक वासना क्या है? लोक वासना है राजनीति।
वोट चाहिए, जहां भीड़ लगेगी वहां नेताजी पहुंच जाएंगे, ठीक है। तो राजनीति, तो मेरा लोक वासना, लोक संग्रह करने की वासना, प्रसिद्धि की वासना, धन की वासना, बहुत धन कमाने की वासना, प्रसिद्ध होने की, प्रतिष्ठा की वासना, प्रतिष्ठा और प्रसिद्धि की वासना, यह जितनी भी चीजें हैं यह सब एक लोक वासना के अंतर्गत आएंगी और इससे संबंधित बहुत सारी बातें हैं, ठीक है। यह सारी की चीजें लोक वासना के अंतर्गत ही आएंगी। लोक वासना ही तो है जो बड़ी बड़ी गड़बड़ियां करवाता है। लोक वासना ही तो है जहां आप संत दिखना चाहते हो, बनना नहीं चाहते। यह लोक वासना ही है। नेताजी को चाहिए कि बहुत सारे लोग वोट डालें, गुरुजी को चाहिए कि फॉलोअर खूब बने, शिष्य खूब बने, चारों तरफ शिष्य ही शिष्य हो हमारे, जहां जाएं वहां मेरे ही शिष्य हो, दूसरों के ना हो। यह क्या है? यह लोक वासना ही तो है। यह गुरुडम का जो बाजार चलता है वह लोक वासना पर ही आधारित होता है, ठीक है। तो यह लोक वासना जो है, लोगों को लोक वासना के चक्कर में लोग बहुत सारी गलतियां करते हैं। अब अर्जुन है, अर्जुन को भी तो लोक वासना है ना कि मैं युद्ध करूंगा, लोग इतिहास में मेरा नाम लिखा जाएगा, तू गुरु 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 हत्यारा था, तू भीष्म पितामह पर तुमने बाण चलाए, भीष्म पितामह पर बाण चलाए, क्षमा करें थोड़ा सर्दी का असर आ गया। तो भीष्म पितामह पर बाण चलाए, द्रोणाचार्य पर बाण चलाए, तो इनके मृत्यु का कारण है तू। अर्जुन को चिंता थी कि मेरा इतिहास कैसे लिखा जाएगा। अर्जुन को चिंता इसी बात की थी कि मेरा इतिहास कैसे लिखा जाएगा, कैसे मेरा इतिहास लिखा जाएगा भाई। तो यह सारी बातें लोक वासना के अंतर्गत आ जाती हैं। तो जहां पर बहुत अधिक अत्यधिक अत्यधिक प्रतिष्ठा की चिंता होती है, अत्यधिक, ठीक है, अपने वचन का पालन करना ही चाहिए, आपने जो वचन दिया है, जो कहा है, उसका पालन तो आपको करना ही चाहिए, लेकिन अत्यधिक प्रतिष्ठा, अत्यधिक मान सम्मान, अत्यधिक जो है इस तरह की जो चिंता हो जाती है भीड़ इकट्ठा करने की, लोगों को अपना फॉलोअर बनाने की जो वासना है, अभी खुद तो कुछ बने नहीं लेकिन लोगों को फॉलोअर बनाना शुरू कर देते हैं। तो जो फॉलोअर बनाने की जो वासना है यह लोक वासना है।
यह बड़ी खतरनाक होती है, ये बहुत खतरनाक हो। इसलिए नंबर वन पर आदि गुरु शंकराचार्य ने अगर कोई बाधा बताई है, वासनाओं, वासना बाधा है, वासना बंधन है। वासना वो शक्ति है जो आपको भोगों से बांध कर रखती है, अनात्म वस्तु से बांध कर रखती है। इसका वेग बहुत प्रबल है, यहां तक कि आत्म अनात्म का विवेक हो जाने वाले मुनियों में भी यह प्रबल साबित होती है, उनको भी यह ना छोड़ती। लेकिन जो सही जिज्ञासु हैं, सही अनुसंधान करता है आध्यात्म के, सही अनुसंधान करता है, वह इस वासना से मुक्त रहते हैं, वह इस वासना से मुक्त रहते हैं, वो लोक वासना की चिंता नहीं करते। दुनिया क्या कहेगी क्या नहीं कहेगी, इसका बिना चिंता किए अपना कर्म करते हैं। लोग मुझे गुरुजी गुरुजी कहे और मेरे बहुत सारे शिष्य बन जाए, इस, इसकी वासना से सर्वदा मुक्त रहते हैं। ठीक है, तो ये लोक वासना बड़ी खतरनाक चीज है और सबसे खतरनाक है। सारी वासनाओं में अगर कोई सबसे अधिक खतरनाक है तो यह लोक वासना है। ठीक है, सारी वासनाओं में अगर कोई सबसे खतरनाक है तो यह लोक वासना है। बहुत अधिक प्रसिद्धि की कामना होना, बहुत अधिक फॉलोअर की कामना होना, ठीक है, फॉलोअर होने चाहिए। बड़े बड़े ऋषि मुनि, बड़े बड़े गुरुजन, उनके भी बहुत सारे फॉलोअर थे, लेकिन क्या वो उसमें लिप्त थे? अब राजा जनक, सुखदेव मुनि को जब कहा गया कि भाई तुम जाओ, वेद व्यास जी ने अपने पुत्र सुखदेव मुनि से कहा कि तुमको अगर ज्ञान चाहिए तो राजा जनक के पास जाओ। अब सुखदेव मुनि को चाहिए था कोई भाई, कोई तपस्वी मुनि हो, कोई जंगल में रहने वाला, उनको गुरु बनाया जाए। अब ये भेज रहे हैं गृहस्थ आदमी के पास, ये तो साधु भी नहीं है, ये तो गृहस्थ आदमी है, ये तो साधु भी नहीं है, तो ऐसे आदमी के पास मैं क्यों जाऊं जिनकी, जिसकी कोई छवि ही नहीं है। तो एक बार के लिए सुखदेव सोचते हैं, यद्यपि चलिए आज के समय में जनक का नाम बहुत प्रसिद्ध है, इंडियन फिलॉसफी में, भारतीय दर्शन में, भारतीय आध्यात्मिक विचारधारा में बिना जनक की चर्चा किए वह विचारधारा पूर्ण नहीं हो सकती, भारतीय अध्यात्म। तो राजा जनक को भेजा जाता, के पास भेजा जाता है सुखदेव मुनि को, लेकिन मन में बहुत सारी है क्योंकि लोक वासना है। तो यह जो लोक वासना है यह बड़ी खतरनाक चीज है। ठीक है, चलिए अब जो है इसके बाद आदि गुरु शंकराचार्य बात कर रहे हैं शास्त्र वासना की, देह वासना और फिर शास्त्र वासना की बात कर रहे हैं। तो दूसरे नंबर पर देह वासना को लिया उन्होंने। तो देह वासना जो देह के भोग हैं, जो देह के भोग हैं, वासना एक पुरुष के अंदर जो उसे आकर्षित करती है स्त्री के प्रति, नारी के प्रति, और एक नारी के अंदर जो उसे आकर्षित करती है पुरुष के प्रति, यह भी एक वासना है। और जब यह अनियंत्रित होती है तो घोर पाप भी करवाती है।
कई बार अनैतिकता में भी ढकेल देती है। तो इसीलिए यह भी एक प्रकार की एक प्रबल वासना है, लेकिन फिर भी यह लोक वासना से प्रबल नहीं है। क्यों प्रबल नहीं है? कारण है इसके पीछे, क्योंकि इसका, इसकी सीमा देह तक है। देह वासना की जो सीमा है वह कहां तक सीमित है? देह तक सीमित है। और लोक वासना की सीमा देह नहीं है, लोक वासना की सीमा मन है। कोई ताली बजाए, ठीक ना जी, कोई बोले वाह वाह क्या बात है, कोई जयकारे लगाए, ये जो सुनने की वासना है कि लोग मेरे नाम की जयकारे लगाएं, हुँ? लोग मेरी बातों पर ताली बजाएं, लोग मेरी बातों पर वाह वाह कहें और मेरे नाम के जयकारे लगाए जाएं, यह जो सुनने की वासना है यह कानों से आती है ना। कानों में ऐसी आवाज पड़े कि मेरे ही जय जयकार हो रही है। कंस के अंदर था, अपने आप को ही भगवान के रूप में प्रतिष्ठित करना चाहता था। तो यह जो वासना है इसकी पहुंच मन तक है। और जो देह वासना है, देह वासना इतनी प्रबल क्यों नहीं मानी जा रही? देह वासना को दूसरे नंबर पे क्यों रख रहे हैं आदि गुरु शंकराचार्य? क्योंकि इसकी सीमा देह तक है, इसकी सीमा देह तक है। तो इसीलिए अब एक है शास्त्र वासना। तो देह के अंदर खाना, भोजन हम करते हैं, स्वादिष्ट भोजन करने की वासना, हर दिन स्वादिष्ट स्वादिष्ट चीज चाहिए। आज जो है ये, आज जो है बिरयानी चाहिए तो किसी दिन रोल चाहिए, तो किसी दिन शाही पनीर चाहिए, तो किसी दिन चाइनीज खाना है, हा? तो किसी दिन कुछ खाना है। मतलब हर दिन आपको कुछ ना कुछ, कभी ऐसा भी खाओ जिसमें स्वाद ना हो, सादा सा भी कुछ खा लो, ठीक है। तो एक यह भी तो वासना है भोजन के प्रति, भोगों के प्रति होती है वासना, लेकिन समझदार व्यक्ति को चाहिए कि इसे अपनी सीमा में रखने का प्रयास करे, इसके लिए साधना करे, या सीमा को क्रॉस ना करे। ठीक है, सीमा को क्रॉस ना करे, एक मर्यादा में। इसीलिए वासनाओं को कंट्रोल करने के लिए ही संस्कार दिए गए, संस्कार दिए गए, संस्कारित किया गया लोगों को, शिक्षा देकर, शिक्षित कर कर गुरुकुलों में संस्कार दिए गए, उन्हें संस्कारित किया गया कि भाई संस्कारित हो जाओ, इस तरह से जीवन व्यतीत करो, नहीं तो तुम्हारा जीवन बर्बाद हो जाएगा, तुम वासनाओं में लिप्त रह जाओगे और तुम्हें जो मोक्ष प्राप्त होना चाहिए, जो मुक्ति होनी चाहिए, वो तुम्हें मिलेगी नहीं, दुखी होते रहोगे उल्टा।
वासनाएं बुरी चीज हैं। बुरी चीज इसलिए है क्योंकि हमें मुक्ति से तोड़ती हैं, हमें बंधन में डालती हैं। कोई हमें गलत बोलेगा या कोई हमें बदनाम करेगा या कोई हमें सजा देगा, वो एक अलग बात है, लेकिन खुद का, खुद को हमें बंधन में डाल देती है, ये थोड़ी समस्या आ जाती है। इसीलिए आदि गुरु शंकराचार्य ने इसी के लिए कहा है कि इन वासनाओं को धीरे धीरे आत्म प्रयत्न से, निरंतर प्रयत्न करते हुए धीरे धीरे इनसे मुक्ति मिलनी चाहिए, क्योंकि इनसे मुक्ति होने से ही मुक्ति संभव है, नहीं तो मुक्ति संभव नहीं है। आत्म और अनात्म वस्तु का विवेक हो गया तो भी, तो भी इनसे मुक्ति संभव नहीं है। इनके, इनसे, इनके हटे बिना मुक्ति संभव नहीं है। इसीलिए इनकी वेग के ऊपर, इनके वेग के ऊपर एक नियंत्रण हमें लाना चाहिए। ऐसा उपदेश यहां पर देने का प्रयास आदि गुरु शंकराचार्य कर रहे हैं। दूसरा है शास्त्र वासना। तीसरा, तीसरे नंबर पर शास्त्र वासना। अब ये शास्त्र वासना क्या है? शास्त्र वासना क्या है कि लोग तर्क वितर्क में ही अपना जीवन बिता देते हैं। उनको लगता है कि उस समय, जिस समय आदि गुरु शंकराचार्य हुए, उस समय शास्त्रों का अध्ययन एक धार्मिक कर्म माना जाता था कि भाई अगर आप आज भी लोग मानते हैं, आज भी कई लोग देखते हैं, कई कुछ एक व्यक्ति मिले मुझे बुजुर्ग, उन्होंने कहा कि मैं गीता पढ़ता हूँ और इतना इतना अध्याय डेली पढ़ता हूँ, तो वो एक औपचारिक रूप में पूजा के समय गीता पढ़ लेते हैं या कोई ग्रंथ पढ़ लेते हैं, तो कोई जानने की इच्छा नहीं है, तर्क ढूंढ रहे हैं, शास्त्र वासना है ये। तो मात्र शास्त्रों में बने रहना यह शास्त्र वासना है, DHYAN YOG नहीं करना, प्रैक्टिकल को नहीं जानना। अब कई लोग यहीं पे मुझसे प्रश्न करते हैं, सारी बातें तर्क से ही जानना चाहते हैं, वो DHYAN YOG कर कर या कुछ प्रैक्टिकल कर कर नहीं जानना चाहते, सारी बातें तर्क से ही समझना चाहते हैं। तो उनके लिए विशेष रूप से आदि गुरु शंकराचार्य ने इसे शास्त्र वासना कह दी है। और तर्क जो होती है और वो मात्र पढ़ने में, अध्ययन करने में, शास्त्रार्थ करने में, क्योंकि वो शास्त्रार्थ इस एक और कारण था, शास्त्र वासना शब्द का प्रयोग इसलिए भी था क्योंकि शास्त्रार्थ की परंपरा चलती थी उस समय। जिस समय आदि गुरु शंकराचार्य हुए उस समय शास्त्रार्थ की परंपरा चलती थी, उस समय शास्त्रार्थ हुआ करते थे, ठीक है। तो उन शास्त्राओं के प्रति भी यह एक रजोगुनी वासना, कंपटीशन, एक, एक प्रतिस्पर्धा चलती रहती थी और उसमें खूब वाहवाही मिलती थी विजेता को, दान भी बहुत मिलता था, डोनेशन फंड भी बहुत मिलता था और वाहवाही भी बहुत मिलती थी। तो अब ये शास्त्र वासना एक लोगों के अंदर रहती थी। चलो धन तक वो सीमित रहे तो वो बात अलग है, वैसा कोई उनकी सीमा नहीं है। वास्तव में वाहवाही और शास्त्रार्थ के माध्यम से अपना वर्चस्व कायम करने की कोशिश, कोशिश करना तो लगभग लगभग ये शास्त्र वासना और उसी में घुसे रहना, मूल तत्व की ओर दृष्टि ना डालकर प्रैक्टिकल साधना, ध्यान, योग जो है, निधिध्यासन आदि जो क्रियाएं हैं उनको, उनके ऊपर कोई ध्यान ना देकर मात्र शास्त्रों के ही शब्दों में ही लगे रहना, शब्द जालम महारण्यम चित्त भ्रमण कारणम, उसी में मात्र लगे रहना, यह जो बातें हैं यह शास्त्र वासना के अंतर्गत आ जाती है। तो देह वासना है, शास्त्र वासना है और सबसे बड़ी लोक वासना है। तो इन वासनाओं से मुक्ति मिले, और इसके लिए मुक्ति मिले तो कह देने से अचानक से मुक्ति नहीं मिल जाएगी, यह भी प्रयत्न करना चाहिए। प्रयत्न शब्द का प्रयोग आदि गुरु शंकराचार्य ने कहा कि प्रयत्न करना चाहिए, कोशिश में लगे रहना चाहिए और अपनी स्थिति को आत्मस्वरूप में बनाने में लगे रहना चाहिए। कम से कम हमें एक संस्कारित होकर तो जरूर ही रहना चाहिए और उसमें एक नियम में चले व्यक्ति तो निश्चय ही बहुत लाभ उठाता है, अपना भी कल्याण करता है और दूसरों का भी कल्याण करता है, दूसरों के भी कल्याण का बन जाता है। तो सबसे अगर अध्यात्म के मार्ग पर सफल होना है, साधना के मार्ग पर, तो लोक वासना से पहले बचना चाहिए, लोक वासना से पहले बचना चाहिए। यह बड़ी सूक्ष्म और बड़ी खतरनाक होती है और बहुत सारी दुविधाएं मन में डाल देती है। लोक वासना नष्ट भी होना चाहिए। अब कई ऐसी घटनाएं हैं, अब ये तो चलिए एक, एक उदाहरण के लिए एक के रूप में ये बातें बताई जा रही हैं, समझाई जा रही हैं, कही जा रही हैं, लेकिन घटनाएं तो कई हैं और उन घटनाओं में कई चीजें हैं। विश्वामित्र, विश्वामित्र जो थे वह प्रतिस्पर्धा में तपस्या करते थे महर्षि वशिष्ठ से, कहते हैं। तो एक तरफ उनके अंदर लोक वासना थी, ब्रह्म ऋषि बनने की लोक वासना, एक प्रतिस्पर्धा की वासना थी, ये सब सारी चीजें थी। लेकिन जैसे ही मेनका ने उनका तपस्या भंग किया, भंग किया, वहां लोक वासना नष्ट हो गई। विश्वामित्र अपने नजरों में ही झुक गए, अपने नजरों में ही झुक गए, ठीक है। लेकिन एक वासना हावी हो गई जो कि देह वासना थी। मेनका के आते ही विश्वामित्र पर देह वासना तो आ गई, लेकिन लोक वासना का नाश हो गया, लोक वासना नष्ट हो गई। और उस लोक वासना का नष्ट होना ही जरूरी था, वही जरूरी था। इसीलिए कई लोग प्रश्न करते हैं, एक अभी पीछे किसी ने पूछा कि ऐसा क्यों हुआ जबकि विश्वामित्र तो ब्रह्म ऋषि बनने के लिए तपस्या कर रहे थे, परंतु मेनका ने उनकी तपस्या को भंग कर दिया, फिर भी ब्रह्म ऋषि कहलाए। जी हाँ, ऐसा ही हुआ था। विश्वामित्र जब वशिष्ठ ऋषि के पास गए और क्षमा प्रार्थना की कि मुझसे भूल हो गई, मुझसे गलती हो गई, मैंने प्रतिस्पर्धा की भावना से तपस्या की है और जितनी भी गलतियां मैंने की है, आपके प्रति जितना भी द्रोह किया है, मैं उसका उसकी क्षमा मांग रहा हूं और मैं ब्रह्म ऋषि नहीं बन पाया। ठीक है, ब्रह्म ऋषि मैं नहीं बन पाया, ऐसा उन्होंने वशिष्ठ ऋषि के समक्ष जब बात कही तो महर्षि वशिष्ठ ने उनकी दोनों भुजाओं पकड़कर उठाया और कहा कि ब्रह्म ऋषि विश्वामित्र, तुम तो बहुत पहले ही ब्रह्म ऋषि बन चुके थे। ब्रह्म ऋषि की तपस्या जितनी होनी चाहिए वो तो तुमने बहुत पहले ही पूर्ण कर ली थी, लेकिन तुम्हारे अंदर जो लोक वासना थी, जो अहंकार था, वो कहीं ना कहीं लोक वासना के रूप में ही विद्यमान था, वो खंडित हो गया, वो टूट गया। अपनी तपस्या का अहंकार, वो मेनका वो अहंकार तोड़ने गई थी, ना कि तपस्या खंडित करने गई थी। विश्वामित्र उसके बाद भी ब्रह्म ऋषि ही रहे। इसलिए लोक वासना को बहुत खतरनाक माना जाता है, जहां प्रसिद्धि की कामना आ गई, क्योंकि ये ये मन के अंदर होता है, ये वासना मन को छूती है। देह वासना देह को छूती है, लेकिन लोक वासना तो मन को छूती है, और मन ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा वो है, मैं गुरु हूं, मैं ब्रह्मचारी हूं, मैं ये हूं, मेरी ये इमेज है, मेरी वो छवि है। कई बार आदमी अपनी छवि इमेज के चक्कर में जरूरी काम भी छोड़ देता है, अपने जरूरी कर्तव्यों की पालना भी नहीं करता है। तो लोक वासना, इसको भी समझना है, ये बड़ी खतरनाक चीज है। देह वासना से भी ज्यादा खतरनाक है लोक वासना। ठीक है, तो चलिए आगे क्या कहा जा रहा है उस पर विचार करते हैं। आगे कहा जा रहा है लोक वासनाया जंतो शास्त्र वासनाया अपि च देह वासनाया ज्ञानम यथावन्नैव जायते। लोक वासना, शास्त्र वासना और देह वासना, इन तीनों के कारण ही लोक वासना, शास्त्र वासना, अब दूसरे श्लोक में लोक वासना के बाद शास्त्र वासना को स्थान दिया गया और अंत में देह वासना। लोक वासना, शास्त्र वासना और देह वासना, ये तीनों वासनाएं हमसे, ये हमें बंधन में रखती है। हो सकता है, अब एक और प्रश्न यहां पर है, अभी किसी व्यक्ति ने मुझसे प्रश्न किया कि व्यक्ति पाप जो करता है वासनाओं के कारण करता है, पाप जो करता है व्यक्ति वासनाओं के कारण करता है। अब मैं आपको एक बात बता रहा हूं, व्यक्ति कई बार पुण्य भी वासनाओं के कारण करता है, पाप छोड़ दीजिए, कई बार वह पुण्य भी वासनाओं के कारण करता है। वासना मात्र पाप का कारण बनती है ऐसा नहीं है। पाप का कारण तो तब होगी जब कुछ आप अनुचित करेंगे जिससे कि किसी दूसरे व्यक्ति को बहुत कष्ट पहुंचे, ठीक है, जिससे कि किसी दूसरे व्यक्ति को बहुत कष्ट पहुंचे, जब आप कुछ अनुचित करेंगे तो वहां पाप बनेगा। भाई जैसा कर्म, वो कर्म का विषय हो गया, फिर वासना का विषय नहीं हुआ। लेकिन ऐसा मत सोचिएगा कि वासना सिर्फ पाप ही करवाती है, जी नहीं, आप जितने पुण्य भी कर रहे हैं उनके पीछे भी वासनाएं हैं।
आपके द्वारा किए गए पुण्य के पीछे भी वासनाएं हैं। तो इसीलिए पाप हो, पुण्य हो, सुख हो, दुख हो, सब बाधक है। सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण तीनों ही बाधक है। लोग लोग कहेंगे नहीं सतोगुण से मुक्ति होगी। जी नहीं, सतोगुण से मुक्ति नहीं होगी। सतोगुण भी मुक्ति में बाधक बन जाता है, पहले सहयोगी बनता है। सहयोगी तीनों बनते हैं, रजोगुण भी थोड़ा सहयोगी है, तमोगुण भी थोड़ा सहयोगी है। आप लंबे समय तक साधना में बैठे रहे बिना तमोगुण के संभव नहीं है ये। आप लंबे समय तक DHYAN YOG में एक ही स्थान पर बैठे रहे, तमोगुण सहायक बनता है वहां पर कि आपको एक ही स्थान पर बिठाए रखता है। ठीक है, तो सतोगुण, रजोगुण, तमोगुण ये तीनों सहायक हो सकते हैं और तीनों बाधक भी हैं। अंततः इन तीनों से मुक्ति होनी होती। आगे विषय आएगा, जस्ट वासनाओं के बाद इस विषय पर चर्चा होगी। तो ये वासनाओं का, ये लोक वासना, शास्त्र वासना, देह वासना। फिर से लोक वासना को समझिए, बहुत खतरनाक चीज है ये लोक वासना, और नेताओं को बहुत अधिक होता है। नेताजी लोगों को और कई गुरुजी लोगों को अंदर कुछ ज्यादा मात्रा में होता है। जब ज्यादा मात्रा में होता है तो व्यक्ति अपनी लोक वासना की पूर्ति के लिए बहुत कुछ करता है। ठीक है, तो इसे हमें थोड़ा समझना चाहिए। चलिए, तो इस प्रकार से लोक वासना, शास्त्र वासना और देह वासना, इन तीनों के कारण ही जीवों को ठीक ठीक ज्ञान नहीं होता। सही से ज्ञान हो पाना, आत्मज्ञान हो पाना संभव नहीं है। संसार कारागृह मोक्ष मिक्षो रयोमयम पाद निबद्ध श्रृंखलम वदंती तज्ज्ञा पटु वासनात्रयम पटु वासनात्रयम यो अस्माद्विमुक्त समुपैति मुक्तिम। संसार रूप कारागार में, इस संसार रूप कारागार में, इस संसार को कारागार बताया गया। संसार कारागृह मोक्ष मिच्छो रयोमयम, संसार रूपी कारागार से मुक्त होने की इच्छा वाले पुरुष के लिए ब्रह्मज्ञ पुरुष इस प्रबल वासना त्रय को पैरों में पड़ी हुई लोहे की बेड़ी बतलाते हैं। यह जो जैसे कैदी को जेल में बंद कर दिया जाए और उसे लोहे की बेड़ी से उसके पैर बांध दिए जाए, ठीक है, तो ब्रह्मज्ञ पुरुष जो हैं, ब्रह्म को जानने वाले जो पुरुष महापुरुष हैं, वह प्रबल वासना त्रय को, ये जो तीन वासना है, वासना त्रय अर्थात लोक वासना, शास्त्र वासना, देह वासना, इनको वासना त्रय कहा गया है। वासना त्रय को पैरों में पैरों में पड़ी हुई लोहे की बेड़ी बतलाते हैं। ये पैरों में पड़ी हुई लोहे की बेड़ी ये मुक्त होने नहीं देगी, ठीक है। जलादि संपर्क वशात प्रभूत दुर्गंध धूता गरु दिव्य वासना संघर्षणेनैव विभाति सम्यक सम्यक विधूयमाने सति बाह्य गंधे अंतः श्रितानंत दुरंत वासना धुली विलपता परमात्म वासना प्रज्ञाति संघर्ष नतो विशुद्धा प्रतीयते चंदन गंध वतस्फुटा वतस्फुटा। अब यहां पर देखिए कुछ विचित्र सी बातें की जा रही है।
अब इस श्लोक में मैं इसके अर्थ पर आऊं, इस श्लोक के अर्थ पर आऊं, पहले इसी श्लोक के शब्दों को हम पकड़ते हैं। क्या कहा जा रहा है? कुछ बातें, एक एक शब्द आया है दुर्गंध धूता गरु दिव्य वासना, एक शब्द आया है दिव्य वासना। फिर आया है अंतःश्रितानंत दुरंत वासना, फिर दुरंत वासना का नाम आया है। फिर आया है धूलि विलिप्ता परमात्म वासना। ये कौन सी बात हुई? दिव्य वासना, दुरंत वासना और अंत में परमात्म वासना। यह परमात्म वासना क्या होती है भैया? यह परमात्म वासना क्या होती है? यह दिव्य वासना, वासना भी दिव्य होती है क्या? क्या वासना भी दिव्य होती है? मैंने कहा ना, एक राग, एक भाव, उस राग का वेग, अनात्म वस्तु में जो राग है, अनात्म वस्तु में जो राग का वेग है, वह वासना है, वह वासना है। और उसके अनेक रूप हैं, अनेक रूप हैं। आपको अपने घर से प्रेम है, जमीन से प्रेम है, उसके बिना आप, एक वेग है जो आपको उसके बिना नहीं रहने देता है। अनेक इसके वासना के नकारात्मक रूप नहीं, आप अगर संसार में देखोगे सकारात्मक, मां है, मां का बच्चे के प्रति एक लगाव है, एक वेग है, उसके मन में अपने बच्चे के प्रति एक प्रेम है, वह भी एक प्रकार की वासना है। तो वासना पुण्य भी कराती है, वासना पाप भी करवाती है, दोनों करवाती है। जब अनियंत्रित अनकंट्रोल्ड वे में काम करेगी तो पाप करवा देगी आपसे, और कंट्रोल्ड वे में काम करेगी तो पुण्य करवाएगी। ठीक है, तो पुण्य भी करवा देती है। अब कौन सी चीज पुण्य, कौन सी चीज पाप, यह कर्म का विषय है। यह कहने का भी विषय नहीं कि फलाना चीज पाप है और फलाना चीज पुण्य है, जी नहीं, यह कहने का भी विषय नहीं है। यह निश्चित करने का विषय नहीं है कोई व्यक्ति निश्चित करेगा कि यह काम पाप होता है, वो काम पुण्य होता है, जी नहीं। जहां पर किसी जीव को कष्ट पहुंचेगा, आपके कारण कष्ट पहुंचेगा, वहां तो पाप ही बनेगा। जहां पर आप अपनी वासनाओं में ही किसी का भला कर दे, लोग वासनाओं में अपना भला भी कर देते हैं, मान प्रतिष्ठा कमाने में कई लोगों को वो दान पुण्य भी कर देते हैं, करते हैं कि नहीं? तो लोक वासना तो है वहां पर, लेकिन पुण्य भी तो बन रहा है साथ में, साथ में पुण्य भी तो बन रहा है। बात पाप और पुण्य की नहीं है, बात है बंधन की। चाहे पाप बने चाहे पुण्य बने, है तो ये बंधन। चाहे पाप बन जाए चाहे पुण्य बन जाए, है तो ये बंधन ही। ये बात समझनी है, ठीक है। वासनाओं से पाप भी हो सकता है, पुण्य भी हो सकता है, दोनों हो सकता है, ठीक। तो यह लोक वासना, देह वासना।
जो है जलादि संपर्क वशाति प्रभु दुर्गंध धूता गरु दिव्य वासना। अब दिव्य वासना की चर्चा हो रही है, दुरंत वासना, परमात्मा वासना, ये वासनाएं क्या हैं इस पे चर्चा करते हैं। जिस प्रकार जल आदि के संसर्गवश अत्यंत दुर्गंध युक्त वस्तु का लेप चढ़ जाने से दबी हुई अगरू की दिव्य सुगंध, अगर जिससे अगरबत्ती बनती है उसमें बहुत सुगंध होती है, अगरू की दिव्य सुगंध अगर उस पर मिट्टी और मिट्टी और पानी मिल जाए तो कीचड़ बन जाएगा, और कीचड़ का लेप चढ़ जाए तो उसका जो सुगंध है वो गायब हो जाएगा, वो नहीं मिलेगा। फिर बाह्य दुर्गंध के दूर होने पर, जब बाह्य दुर्गंध दूर होगा फिर अच्छी तरह से उसका सुगंध प्रतीत होगा। उसी प्रकार अंतःकरण में स्थित अनंत दुर्वासना रूपी धूली की ढकी हुई परमात्मा वासना बुद्धि के अत्यंत संघर्ष से शुद्ध होकर चंदन की गंध के समान स्पष्ट प्रतीत होने लग जाती है। ठीक है, अब यह दिव्य वासना और परमात्मा वासना की मुक्त होने की भी एक वासना है। जीव के अंदर मुक्ति की भी एक वासना, नहीं तो उसके अंदर मुमुक्षुता तो होती ही नहीं बिल्कुल। ठीक है, वासनाओं में, सांसारिक वासनाओं में लिप्त होते हुए भी कई लोगों के अंदर इन सबसे मुक्ति होने की एक कामना होती है। यह जो मुक्ति प्राप्त करने की कामना है यही परमात्मा वासना है, लेकिन ये छुपी हुई है। क्यों छुपी हुई है? क्योंकि ऊपर से अनात्म वस्तुओं की वासना हावी है, देह वासना हावी है, लोक वासना हावी है, शास्त्र वासना हावी है। ये वासनाएं हावी हैं, इस कारण से जो परमात्म वासना है वो दबी हुई है। है हमारे अंदर ईश्वर को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा मनुष्य के अंदर है, परमात्म वस्तु को जानने की तीव्र इच्छा मनुष्य के अंदर है, परंतु वह अनात्म वस्तुओं के प्रति जो वासनाएं हैं उसमें दबी हुई है, उसमें दबी हुई है। अनात्म वस्तुओं के प्रति जो वासनाएं हैं उसमें यह दबी हुई है। इस कारण से क्या है कि वासना जो है हमें, हम पर देह वासना ही हावी रहती है, लोक वासना, और परमात्म वासना से हम जुड़ नहीं पाते। तो अपने परमात्म वासना का विकास कीजिए। ठीक है, ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि भावनाओं का ही पहले विकास करना पड़ेगा। यद्यपि परमात्मा भावातीत है, परंतु फिर भी भावनाओं का ही विकास करना पड़ेगा उसके प्रति। प्रथम में तो वही होगा, शुरुआत में तो वही होगा, इसीलिए परमात्मा वासना को विकसित करना होगा, मुक्ति की वासना को बढ़ाना होगा। ठीक है, तो यह कैसे है? जैसे अगर की सुगंध के ऊपर अगर कीचड़, गंदगी और पानी का मिलाकर उसका लेप लगा दिया जाए तो उससे सुगंध नहीं आएगी, उससे दुर्गंध आएगी, उससे दुर्गंध आएगी, सुगंध नहीं आएगी, उससे दुर्गंध आएगी।
ठीक है, लेकिन अगर उस लेप को हटा दिया जाए तो फिर जो असली सुगंध है वो आएगी। वैसे ही इन वासनाओं की निवृत्ति होने से परमात्म वासना सामने आ जाती है, परमात्मा वासना अपने आप सामने आ जाती है और गति जो है जीव की ऊर्ध्वगामी हो जाती, अधोगामी नहीं रहती, ऊर्ध्वगामी हो जा देता है। ठीक है, यह विषय है। तो इस प्रकार से यह चीजें आगे बढ़ती हैं। आगे फिर आदि गुरु शंकराचार्य और चर्चा करते हैं इस विषय को, और क्या लिखते हैं कि अनात्म वासना जाले स्थिरो भूतात्म वासना नित्या आत्मनिष्ठया तेषाम नास्ते भाति स्वयं स्फुटा। अर्थात अनात्म वासनाओं के समूह से आत्मवासना छिप गई है। अनात्म वासना और आत्मवासना, अब चर्चा हो रही है अनात्म वासना और आत्मवासना। अनात्म वासना और आत्मवासना क्या है कि अनात्म वासना के पर्दे से, अनात्म वासना से आत्मवासना छुप गई है। अनात्म वासनाओं के समूह से आत्मवासना छिप गई है, इसलिए निरंतर आत्मनिष्ठा में स्थित रहने से उनका नाश हो जाने पर वह स्पष्ट भासने लगेगी। निरंतर आत्मनिष्ठा में स्थित होइए, आत्मस्वरूप में स्थित होने का प्रयास कीजिए, तो जो आत्मवासना है वो धीरे धीरे बढ़ेगी। जब DHYAN YOG करोगे और उसमें से जब आनंद फूटना शुरू होगा, करने से होगा ना, सिर्फ COURSE कर लेने से क्या हो जाएगा? अभ्यास जो बताया गया वो भी तो करना पड़ेगा। और जो लोग अभ्यास कर रहे हैं DHYAN YOG का COURSE करके, वो आगे बढ़ रहे हैं, वह आनंद का भी अनुभव कर रहे हैं। ठीक है, तो करने से होगा। तो अनात्म वासना के समूह ने आत्मवासना को कवर कर लिया है, आत्मवासना को ढक लिया है। ठीक है, आत्मवासना को ढक लिया है। तो जब आत्मवासना को ढक लिया है, अनात्म वासना हावी हो चुकी है, तो निरंतर आत्मस्वरूप में स्थित होने का प्रयास और आत्मस्वरूप में बने रहने का जो प्रयास है वो हमें करना चाहिए। ठीक है, तो ये तो अनात्म वासनाओं का नाश हो जाएगा, ये समझाने का प्रयत्न यहाँ किया जा रहा है। आगे कह रहे हैं, यथा यथा प्रत्यग्वस्थितम मन स्थता तथा मुंचति बाह्य वासना निशेष मोक्षे सती वासना मात्मानुभूति प्रतिबंध शून्या। मन जैसे जैसे अंतर्मुखी हो जाता है, यथा यथा प्रत्यगवस्थितम मना स्थिता मनस्तथा तथा मुंचति बाह्य वासना, मन जैसे जैसे अंतर्मुखी होता जाएगा वैसे वैसे ही वह बाह्य वासनाओं को छोड़ता जाएगा, छोड़ता जाएगा। समझ गए? अंतर्मुखी, अंतर्मुखी जैसे जैसे होते जाओगे, अरे भैया ये जो पूरा जो इस चैनल के माध्यम से जो DHYAN YOG का जो COURSE चलता है, उसी का यह विषय है। जैसे जैसे ध्यान की गहराई में उतरते जाओगे, अंतर्मुखी होते जाओगे, वैसे वैसे बाह्य वासनाओं का निषेध होता जाएगा, निरोध होता जाएगा और अंतर में स्थिति बनती जाएगी, आत्म स्थिति बनती जाएगी। ठीक है, आत्म स्थिति फिर बनती जाएगी। तो जैसे जैसे बाहर की वासनाओं को छोड़ोगे और अंतर्मुखी, तो अंतर्मुखी होना सीखो। कब सीखोगे? 29 दिसंबर से DHYAN YOG का COURSE शुरू हो रहा है और वह यही सिखाता है कि कैसे अंतर्मुखी होना है, कैसे आत्मस्थिति में पहुंचना है, कैसे आत्मस्वरूप का साक्षात्कार करना है। तो मन जैसे जैसे यथा यथा प्रदगवस्थितम मनस तथा तथा मुंचति बाह्य वासना, जैसे जैसे मन आत्म स्थित होता जाएगा वैसे वैसे बाह्य वासना खत्म होती जाएगी। निःशेष मोक्षे सती वासनाना मात्मानुभूति प्रतिबंध शून्या, जिस समय वासनाओं से पूर्णतया छुटकारा छुटकारा हो जाता है, उस समय आत्मा का प्रतिबंध शून्य अनुभव होने लगता है। आनंद की अवस्था है, परमानंद की अवस्था है। आत्मा का शून्य अनुभव होने लगता है, आनंद की अवस्था है, वो परमानंद की अवस्था है, वो अनुभव होने लग जाता है, शून्य में स्थिति बनने लग जाती है। और थोड़ा सा भी अनुभव हो जाए, ईमानदारी से अगर प्रयास कर लिया कुछ वर्ष, तो निश्चय ही अनुभव होता है, दिव्य अनुभूतियां होती हैं। और उसके पहले भी शून्यता का भी अनुभव होना शुरू हो जाता है। ठीक है, करने पर है। तो DHYAN YOG का जो COURSE आपको दिया गया है, जिन लोगों ने किया है और जिन लोगों ने नहीं किया है वो ज्वाइन कर सकते हैं 29 अक्टूबर से। यह गहराई में उतरने के लिए है, अंतर्मुखी होने के लिए है, परमात्मा वासना को प्रकट करने के लिए है और बाह्य वासनाओं को, वासना त्रय को रोकने के लिए है। वासना त्रय, लोक वासना, देह वा-, शास्त्र वासना और देह वासना, ये तीन वासनाओं को वासना त्रय कहा गया। तो ये वासनाओं का साम्राज्य, यह वासनाओं की शक्ति और उनके त्याग के बारे में हमने चर्चा की, जो आज के थंबनेल पर लिखा गया था। क्या? वासना त्रय, वासनाओं का साम्राज्य और वासना, वासनाओं, वासनाओं का त्याग कैसे होगा? निरंतर अभ्यास से होगा। अर्जुन का प्रश्न था, चंचलम ही मना कृष्ण प्रमाथि बलवदृढ़म तस्याहम निग्रहे मन्ये वायुरिव सुदुष्करम। कि हे श्री कृष्ण, यह मन अति चंचल है, इसका निग्रह तो अत्यंत दुष्कर है, इसका निग्रह करना तो वायु के समान है, वायुरिव दुष्करम। जैसे वायु का निग्रह नहीं हो सकता, वैसे मन का कैसे होगा? तो श्री कृष्ण उत्तर देते हैं, असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम। इसमें कोई संशय नहीं है अर्जुन कि मन अत्यंत चंचल है। असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम, मन का निग्रह अत्यंत ही कठिन है, इसमें कोई संशय नहीं है। अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते, कि तुझे अभ्यास और वैराग्य का सहारा लेना चाहिए।
ठीक है, प्रैक्टिस, DHYAN YOG टेक्निक है, विधि है, शास्त्र सम्मत युक्ति है, जिससे कि आप ध्यान की गहराई में उतरो और इन वासनाओं से अपनी मुक्ति कर सको। आवश्यकता करने की है, बताया जा रहा है, वह युक्ति दी जा रही है। जिन लोगों ने भी किया है, अब तक जितने लोगों ने, सैकड़ों लोगों ने इस कोर्स को किया है, अभी संख्या हजारों तक नहीं पहुंची इसलिए मैं हजारों नहीं कह सकता, सैकड़ों लोगों ने जरूर किया है। तो इस कोर्स का लाभ उठाया है तो लाभ उठाया है, बहुत कुछ अनुभूति प्राप्त की है और आत्म स्थिति की ओर वो बढ़ रहे हैं, आत्मस्वरूप में स्थित हो पाए इसके लिए जो भी अभ्यास कर रहा है वो बढ़ रहा है। और सबसे बड़ी बात क्या है, DHYAN YOG का जो अभ्यास है, ये सभी अभ्यास, चलिए मुक्ति होगी, आत्मस्थिति बनेगी, आत्मस्वरूप में स्थित हो जाएंगे, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, यह तो होगा ही, परंतु आपको अपने वर्तमान जीवन में और जो वर्तमान जीवन की समस्याएं हैं उनको सुलझाने में भी बहुत बड़ी सहायता मिलनी शुरू हो जाती है। बहुत बड़ी सहायता मिलनी शुरू हो जाती है किससे? DHYAN YOG के अभ्यास से। DHYAN YOG के अभ्यास से बहुत बड़ी सहायता मिलनी शुरू हो जाती है, ठीक है, DHYAN YOG करने से। इसीलिए वर्तमान जीवन, जीवन की जो समस्याएं हैं, जैसे कि आपके टाइम मैनेजमेंट से समस्या होगी, परिवार से, रिलेशनशिप से, परिवार में समस्याएं, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स, और कई तरह की जो हमारे जीवन में आने वाली जो समस्याएं, हमारे मन से बहुत सारी समस्याएं, आधी सम, आधी से ज़्यादा समस्याएं तो लोगों की सिर्फ मानसिक होती हैं, मन के कारण होती हैं। तो मन से बनने वाली अनेकों समस्याएं हैं, उन सभी समस्याओं का निदान पहले मिलना शुरू हो जाता है। हम सही से जीवन जीना शुरू कर देते हैं, वाणी पर नियंत्रण आता है। अगर अच्छा DHYAN YOG करेंगे, अच्छे से DHYAN YOG करेंगे तो अपनी संवेदनाओं पर नियंत्रण आना शुरू हो जाता है, हमारे जो रिएक्शंस हैं उन पर कंट्रोल आना शुरू हो जाता है, एक स्थिरता की अवस्था हमेशा बनी रहती है। ठीक, तो इसीलिए जरूर जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया है, DHYAN YOG का कोर्स 29 तारीख से शुरू होगा, उसे कृपया ज्वाइन कर लें। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। और DHYAN YOG का कोर्स जिनको ज्वाइन करना है, अगर उनको नंबर चाहिए तो वो इस नंबर पर वह कांटेक्ट करेंगे। इस नंबर पर आप डिटेल्स ले सकते हैं कि कैसे हम उसको ज्वाइन करेंगे, किस प्रकार से हम उसको ज्वाइन करें, आप उसका डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं, आपके कमेंट टिप्पणियों पर चलते हैं। बृहदारण्यक उपनिषद की चर्चा बाकी है, कब करोगे? होगी चर्चा।
मृत्यु के बाद जीव स्वर्ग या नरक योनि में जाता। उपन देखिए, मूल रूप से जो उपनिषद हैं बृहद आरण्यक, उससे अलग विचारधारा नहीं रखता। मुख्य जो चर्चा है ईशादि नौ उपनिषद, जिसको मूल उपनिषद कहते हैं। बाकी उपनिषदों को मूल उपनिषद क्यों नहीं कहा गया? क्योंकि बाकी उपनिषदों में जो चर्चा है इन मूल उपनिषदों पर आधारित चर्चा ही है। ठीक है, ये समझ ले। अगर मूल उपनिषद समझ में आ रहा हो तो फिर बाकी पकड़ में आ पाएगा। मृत्यु के बाद जीव स्वर्ग या नरक योनि में जाता है। स्वर्ग नरक नामक कोई योनि नहीं होती। वह पाप पुण्य भोग के फिर मनुष्य योनि में जाता है। पाप पुण्य भोगने के लिए भी मनुष्य योनि में जाता है। फिर उसका भाग्य कैसे लिखा जाता है, ये आपने अपने ही बना लिया कि यहाँ जाता है वहां जाता है, ये आपका अपना निजी निर्णय है। पाप पुण्य तो वो हर योनि में भोग रहा है, मनुष्य योनि में भी पाप, पाप, पाप पुण्य भोगता है। ठीक है, अलग अलग जीवों की योनियों में भी पाप पुण्य भोग रहा है। जगत नारायण जी, विक्रम सिंह जी, गौरव विक्रम सिंह जी, मुकेश प्रसाद जी अभिनंदन है। माधुरी कोल्हे जी, रूपलाल विश्वकर्मा, स्मृति रस्तोगी, राजू पाल, विंध्येश्वरी मिश्रा, राम निवास मीना, सविता नायक जी बहुत अभिनंदन। रमेश पेशवानी, उषा श्रीवास्तव जी, हरिमोहन सिंह, शंकर प्रसाद, सूरम पत्याल जी, रतन सिंह जी बहुत अभिनंदन। शिवम भट्ट, जय श्री राम, ग्यावली शर्मा जी, योगेंद्र पंडित जी, मिथिलेश सिंह जी, पिंटू वासवा जी, राकेश मराठे, विनोद सूद, सरोज कृष्णानी, टी आर राठिया, गणेश आम्बेकर, रचना जी, बलवंत सिंह गोहिल, शर्मानंद पंडित, कमलेश खैमर, भगवती यादव, ई आर भीखू कुचाडिया, जयप्रकाश यादव, सबका बहुत अभिनंदन है जी। भोगों को धारण करने वाला भगवान है, भगों को तो भाग क्या है समझाने की, भग की चर्चा हो चुकी है। छह भगों की चर्चा चैनल पर कई बार हमने यहाँ पर की है, आप उन वीडियोस को देखिए, क्योंकि अभी चर्चा करेंगे तो फिर लंबा समय निकलेगा उसमें। फिर तो करें आप चर्चा। छह भग होते हैं, ऐश्वर्य होता है, सौम्यता होती है, कीर्ति होती है उसमें, ठीक है, ब्रह्मचर्य होता है। इस प्रकार से छह भग हुआ करते हैं। इन छह भगों से जो करुणा होती है, करुणा भी एक भग होता है, तो इन छह भगों से जो संपन्न है वह भगवान है। ऐश्वर्य का मतलब यहाँ पर सिद्धि से, अब मतलब एक एक का निकलेगा, वो लंबी व्याख्या हो जाएगी। तो ये छह भगों से जो संपन्न है वो भगवान है। किरीट साजी, आज के स्वाध्याय में जो समीचीन शब्द का अर्थ विशेष रूप से समझाने की क्रिया करें। हो गया।
बबीता धीमान जी, मुकेश प्रसाद जी, गौरव त्यागी जी, किसी की मृत्यु के बाद जो सवा लाख गायत्री कराई जाती है, क्या वह उस जीव आत्मा तक पहुंचती है? जी, उसका प्रभाव पहुंचेगा। आपने अगर वो आपके परिवार का है, उससे आपका भावनात्मक संबंध है, और अगर परिवार का है तो कर्म संबंध भी है, तो आप जो भी साधना करेंगे उसका अंश सब उसके पास पहुंचेगा ऐसा नहीं है, उसका अंश उसके पास पहुंचेगा, क्योंकि उसके साथ आपका कर्म संबंध है, उसके साथ आपका कर्म संबंध है, समझ गए? तो यह चीज है। और गायत्री क्या कई दूसरे साधनाएं या दान पुण्य, उनका भी फल उनके पास पहुंचेगा। दान नहीं पहुंचेगा। अगर आप कौवे को रोटी खिलाओगे तो वो रोटी नहीं पहुंचेगी, आपने जो पक्षी को खिलाने का जो पुण्य किया है वो पहुंचेगा, वो पुण्य पहुंचेगा, ठीक है। सोमनाथ शिंदे जी, रतन नाथ जी, जयंती भाई पटेल, मुकेश प्रसाद जी, स्मिता सावंत, S K M, A K Bhatt, ओम क्या है? अ उ दो, दो स्वर और म एक व्यंजन है। यहाँ पर म व्यंजन नहीं है। हाँ, जब हम उसको काट कर लिखते हैं, वास्तव में वो ओम अंक की मात्रा है। जब ओम लिखा जाता है तो उसमें म आता नहीं है, म का उच्चारण नहीं होता। म जैसे हम बोल रहे हैं ये उच्चारण नहीं होता है, हम्म, ये उच्चारण होता है। जैसे हम लंबा ओम बोलेंगे, ओम, म का उच्चारण नहीं होता है, लेकिन यह म जो है यहां पर यह स्वर है, ना कि व्यंजन है, ठीक है। आप उच्चारण सही से करेंगे तब ये स्पष्ट होगा। जो उद्गीत का उच्चारण जो होता है उसमें स्वर ही होता है, अंक की मात्रा होती है, बिंदु होती है, जो कि चंद्र बिंदु आप लगाते हैं ना, ओम लिखते हैं उसके ऊपर चंद्र बिंदु लगाते हैं, तो वह जो चंद्र बिंदु है उसका उच्चारण होता है अंत में, ठीक है। तो उसी को यहां पर म, तो वह स्वर के रूप में है, वह व्यंजन नहीं है। गौरी शंकर मिश्रा जी, क्या कारण है कि मदिरा और महिला की वासना देर तक नहीं जाती? यह तो देह वासना है, उससे भी ज्यादा बड़ी वासनाएं प्रतिष्ठा की वासना है, और दूसरी कई वासना है जिसमें आदमी ग्रसित है और वो बंधन है। साधना कीजिए, DHYAN YOG कीजिए, अगर मुक्त होना है, और अगर नहीं तो लिप्त रहिए और उसका परिणाम भोगिए। अगर आपको लगता है कि हम ही सही हैं, कुछ लोगों को लगता है कि हम ही सही हैं, तो भैया जाओ रही रहो सही, प्रकृति सबको अपनी जगह पर ले आती है। उसके अंदर इतनी ताकत है कि वो सबको अपनी जगह पर ले आती है। पहले की शिक्षा से अगर नहीं समझे तो प्रकृति दंड देकर शिक्षा दे देती है, ठीक है। समय आ जाता है सबका। महेश मकवाना जी, मृत्यु के बाद भी वासना ये रहती है तो उसे कैसे खत्म किया जाए? मृत्यु मनुष्य शरीर से योग साधना से ही खत्म होती है, और झटके में नहीं खत्म होती है, योग साधना के अभ्यास से खत्म होती है।
नीतीश सिन्हा, संदीप बराक, महेश मकवाना, वासनाओं के कारण जीव भटकता है। बिल्कुल भटकेगा, कर्म करेगा तो भटकेगा ही। क्या मंत्र, योग और नाम जाप एक ही है? जी हाँ, एक ही विषय है लगभग। स्मिता सावंत जी व्यवधान आ रहा है कह रही हैं। अभी तो कोई व्यवधान नहीं है, वैसे बीच में थोड़ा आया होगा। चंद्रेश्वर पांडे जी, सभी बातें अच्छी तरह से समझ में आ गया, परंतु संत गुण मुक्ति में बाधा है, यह बात थोड़ा सा भ्रम में पाड़ दिया। ठीक है, मिल जाएगा दिनेश जी, आगे जो है अगले व्याख्यान में इस पर चर्चा आ जाएगी। सतगुण जो है मुक्ति में बाधा है कि नहीं है, या बाधा है या सहायक है, दोनों बातें आ जाएंगी। ए ए माया में रहकर माया से कैसे बचे, कृपया बताएं। माया से बाहर निकलिए, ठीक है, रहकर कैसे बचेंगे? माया में रहकर कहने का मतलब ये है कि बाहरी रूप से आप माया में रहेंगे, लेकिन माया में बाहरी रूप का वास नहीं होता, मन का वास होता। मन को ही निकालना है, मन को ही निकालना है, बाकी शरीर तो रहेगा ही रहेगा। ठीक है, दिनेश गायधने जी, अभिनंदन है आपका। तो चलिए इसी के साथ विराम देते हैं, और जो लोग DHYAN YOG का COURSE करना चाहते हैं वह निश्चय ही ज्वाइन करें और DHYAN YOG का पूरा पूरा लाभ उठाएं। 29 तारीख से बस 4-5 दिन और है, फिर यह COURSE शुरू हो जाएगा। तो जल्द ज्वाइन कर कर इसका पूरा पूरा लाभ उठाइए। बहुत बहुत आभार आप सभी का, जुड़े रहें, बने रहें। अभी 3 गुणों पर प्रारब्ध पे चर्चा आएगी अभी आने वाले दिनों में। विवेक चूड़ामणि पे आधारित चर्चा ही है सारी। तो बहुत बहुत आभार, जुड़े रहें, बने रहें। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर श्रेष्ठ विषयों पर सही चर्चा होती है तो आप निश्चय ही शेयर किया करें, वीडियोस को शेयर भी किया करें। ठीक है, तो बहुत बहुत आभार।